Hey guys very good morning कैसे हो आप लोग? एंड कैसा फील कर रहे हो कि आज ethereum स्पॉट ईटीएफ भी मार्केट में आ चुका है और वो भी bitcoin ईटीएफ अप्रूव होने के जस्ट चार महीने बारह दिन के भीतर ही ethereum etf आ चुका है। वो भी एक नहीं आठ आठ ethereum etf को अप्रूव कर दिया गया है एक साथ में। इतनी बड़ी न्यूज़ है, लेकिन ये क्या? मार्केट में स्पाइक देखने को नहीं मिल रहा है। इवन ethereum में भी कोई भी रैली, कोई भी स्पाइक देखने को नहीं मिला है। इवन कहीं ना कहीं मार्केट में गिरावट आई है, डाउन आया है मार्केट, पंप डंप का गेम हुआ है, वॉलेटिलिटी कल के डेट में हमें देखने को मिला है। हालाँकि ये चीज मैंने कल वाले वीडियो में आप लोगों को बता दिया था कि अभी ईटीएफ को लेकर चाहे तो अप्रूव हो या रिजेक्शन हो, दोनों केस में मार्केट कल वोलेटाइल रह सकता है, तो पंप डंप का खेल हो सकता है। ये चीजें आपको आज देखने को भी मिला है। अभी बात करेंगे कि सबसे बड़ी बात कि यहाँ स्पाइक क्यों नहीं है, क्यों नहीं हुआ अभी तक ethereum में या फिर अदर ऑल्ट कॉइन में। इतना बड़ा न्यूज है कि ईटीएफ आ चुका है, फिर भी स्पाइक नहीं हुआ है, इसकी बात करेंगे। लेकिन उसके पहले एक बार हम लोग देखते हैं स्क्रीन पे चल के कि कौन-कौन से ईटीएफ, किस-किस इंस्टीट्यूशंस के ईटीएफ अप्रूव हुए हैं। तो स्क्रीन पे दोस्तों आप देखोगे कि यहाँ आपको देखने को मिल रहा है कि एसएससी ने एक साथ में आठ आठ ethereum etf को अप्रूव कर दिया है और उसमें ब्लैक रॉक और फिडेलिटी भी शामिल है। तो और इसके अलावा कौन-कौन से इंस्टीट्यूशंस है, तो यहाँ आपको देखने को मिलेगा कि black rock, Fidelity, Grayscale, Bitwise, VanEck, A R K, Invesco, Galaxy and Franklin Templeton, ये आठ ऐसे इंस्टीट्यूशंस है जिसके ईटीएफ अप्रूव हो गए हैं। 19 बी फोर फॉर्म्स अप्रूव हो गए हैं। तो इन सभी के इन सभी के ईटीएफ जो है डीटीसीसी वेबसाइट पे लिस्ट हो चुका है, सबका टिकर नेम वहाँ देखने को मिलेगा। तो ये हो गए इंस्टीट्यूशंस। अब दोस्तों बात करें ethereum की, तो ethereum का चार्ट पे अगर आते हैं तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है कि ethereum का करंट में प्राइस जो है थर्टी एट हंड्रेड ट्वेल्व डॉलर के करीब चल रहा है। थर्टी एट हंड्रेड ट्वेल्व डॉलर के करीब में अभी फिलहाल इसका प्राइस चल रहा है। और यहाँ पर आप देखोगे चार्ट पे आपको साफ-साफ दिख रहा है कि कल मार्केट जो है ethereum का काफी वोलेटाइल था और ये चीजें मैंने कल वाले वीडियो में ही वार्न कर दिया था कि ethereum etf रिजेक्शन या अप्रूवल को लेकर भी दोनों कंडीशन में मार्केट वोलेटाइल देखने को मिलेगा और ये चीजें आपको यहाँ देखने को मिला। ये कैंडल जो है वन आवर के टाइम फ्रेम पे, ये कैंडल ने जबरदस्त लिक्विडिटी ग्रैब किया है, एसएल हंट किया है, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने लोगों ने इस जोन पे लॉन्ग ट्रेड ओपन कर रखे थे और जस्ट अपना एसएल इसके नीचे रखे हैं, जिसकी वजह से उनका एसएल कहीं ना कहीं गया है, एसएल हंट हुआ है। और एसएल हंटिंग का जनरली इस टाइम जो है ना खेल होता भी है। अभी आगे आपको बताएँगे कि नेक्स्ट ट्रेड आप कहाँ बनेगा ethereum के अंदर, फिलहाल क्या किस प्रकार का एक्शन होना चाहिए ethereum के अंदर। हालाँकि इसके पहले हमने यहाँ बताया था थर्टी फोर हंड्रेड डॉलर या इसके नीचे प्राइस आता है, देन आप यहाँ पर ट्रेड लेंगे ethereum में। लेकिन अभी ये एंट्री लगा नहीं है, कोई बात नहीं। अभी करंट सिचुएशन के अकॉर्डिंग ethereum etf अप्रूवल होने के बाद अब क्या कहाँ ट्रेड बनेगा इसकी बात करेंगे थोड़ी देर में। लेकिन इसके पहले हम बात कर लेते हैं कि इत, इतनी बड़ी न्यूज मार्केट में आया, ethereum etf अप्रूव हो चुके हैं, वो भी एक नहीं आठ आठ। इतनी बड़ी न्यूज के बाद भी ethereum के प्राइस में स्पाइक देखने को नहीं मिल रहा है, बल्कि कहीं ना कहीं मार्केट नीचे आया। तो क्यों ऐसा हो रहा है? अब देखो ये चीजें आज भी समझा रहा हूँ, कल भी मैंने वीडियो में थोड़ा सा हाईलाइट किया था और इसके पहले दो ढाई महीने पहले आप वीडियो देखोगे ना उठाकर, तो उसमें जोर देकर मैंने आप लोगों को उस समय उस टाइम से बोलते आ रहा था जिस टाइम प्राइस ethereum का उन्नीस सौ दो हज़ार डॉलर के करीब में चल रहा था, उन्नीस सौ डॉलर दो हज़ार डॉलर के करीब में चल रहा था। उस टाइम से मैं आप लोगों को बताते आ रहा हूँ कि अभी ethereum में एक्युमुलेशन करने का सही टाइम है, क्योंकि ethereum में जबरदस्त स्पाइक आपको देखने को मिलेगा ईटीएफ को लेकर। जनरली होता क्या है कि ethereum etf जब अप्रूव होता है तो अप्रूवल के बाद उसके अंदर या तो कंसोलिडेशन देखने को मिलता है, यानी साइड वे मार्केट रहेगा कुछ दिन तक, हो सकता है दस दिन तक रहे, पंद्रह दिन तक रहे, बीस दिनों तक रहे। तो कुछ ऐसा आपको देखने को मिलता है कि ईटीएफ अप्रूव होंगे तो ईटीएफ अप्रूवल के बाद दस पंद्रह दिनों तक मार्केट कंसोलिडेट करेगा या फिर रिटेस्ट करेगा, पंद्रह बीस परसेंट तक मार्केट नीचे फॉल करेगा। तो जनरली इसकी चांसेस ज्यादा रहती है, क्योंकि ethereum etf जैसे bitcoin से हम रिलेट करें तो ईटीएफ अप्रूवल के पहले, ईटीएफ अप्रूवल के पहले जनरली उस कॉइन में, उस कॉइन में इन्वेस्टिंग जबरदस्त चलता है, जबरदस्त इन इंस्टीट्यूशंस उसमें इन्वेस्ट करना स्टार्ट कर देते हैं ईटीएफ अप्रूवल के पहले। क्योंकि यहाँ भी आप देखोगे जो भी इंस्टीट्यूशंस ने अप्लाई कर रखा था ईटीएफ के लिए, तो डेफिनेटली ईटीएफ के लिए अप्लाई कर रखा है, तो उनको पता है कि ओवरऑल सारे पेपर ओके हैं, आज न कल ethereum etf अप्रूव होगा। उसके पहले वो क्या करते हैं ना कि पहले से ethereum की बाइंग स्टार्ट कर रखते हैं, एक्युमुलेट, एक्युमुलेशन करना स्टार्ट कर देते हैं। और इसके साथ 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 इंस्टीट्यूशंस तो है ही, इसके अलावा और भी अगर कोई वेल्स है तो वो भी कहीं ना कहीं इसके साथ साथ ethereum की एक्युमुलेशन पहले से स्टार्ट कर रखे थे, जिसकी वजह से कंटिन्यू यहाँ पर स्पाइक देखने को मिला है यहाँ ethereum में। ठीक है, ये स्पाइक ethereum को, ethereum etf अप्रूवल को लेकर ही आया था। और ये चीजें आप देखो bitcoin में भी आप देखेंगे ना, bitcoin का ईटीएफ जब अप्रूवल हुआ था ग्यारह जनवरी को, तो ग्यारह जनवरी को ईटीएफ अप्रूव हुआ और यहाँ से इक्कीस परसेंट मार्केट नीचे आया। ठीक है, अब देखो इक्कीस परसेंट रिटेस्ट किया, क्योंकि रिटेस्ट से पहले आप देखोगे bitcoin में जबरदस्त रैली आ रहा था। यहाँ से आप देखेंगे कंटिन्यू रैली किया था bitcoin, 80 परसेंट से ज्यादा रैली किया था, मोर देन 80 परसेंट रैली किया था ईटीएफ अप्रूवल के पहले। कब से? तो 16 अक्टूबर से हम देखें, 16 अक्टूबर से लेकर और 11 जनवरी तक, यानी ओवरऑल दो महीने के भीतर bitcoin में 80 परसेंट का रैली हुआ था जस्ट ईटीएफ अप्रूवल के पहले। ईटीएफ अप्रूवल होने के बाद 21 परसेंट का रिटेस्ट, जो 10-12 दिन 15 दिन लगे रिटेस्ट में, और उसके बाद फिर से रिटेस्ट करने के बाद आप देखोगे फिर से जो है दो महीने के भीतर ही bitcoin में मोर देन 80 परसेंट जो है रैली आया, 90 परसेंट रैली आ चुका है। जब रिटेस्ट के बाद ईटीएफ अप्रूवल हुआ, रिटेस्ट किया, रिटेस्ट के बाद 90 परसेंट का स्पाइक देखने को मिला। सेम चीजें आपको ये मैं बता दूं कि ethereum में भी यही चीजें आपको रिपीट होता हुआ दिखेगा दिखेगा। अभी ethereum में पॉसिबिलिटी है कि अभी न्यू हाई शायद ना बनाए, न्यू हाई ना बनाए, अभी थोड़ा रिटेस्ट कर सकता है या कुछ टाइम जो है इस जोन के ऊपर कंसोलिडेट कर सकता है। अगर इस जोन के नीचे आता है, इस जोन के नीचे अगर आता है, ये जोन आप देख लो, प्राइस चल रहा है thirty six hundred eighty dollar और thirty six hundred sixty dollar के बिटवीन में ये जोन है। अगर इसके नीचे आता है तो देन मान के रखना कि ये इसके लो को भी ब्रेक कर सकता है, और ये लो ब्रेक होगा तो इजीली फिर ये आपका ट्रेड लग जाएगा, थर्टी फोर हंड्रेड डॉलर का ये ट्रेड इजीली लग जाएगा। ठीक है, तो ये पॉसिबिलिटी होगा ethereum में। अभी चांसेस है कि कुछ टाइम तक ये नीचे यहाँ पर आएगा, कंसोलिडेट कर सकता है कुछ यहाँ पर। तो आप लोग यहाँ अगर आता है इस जोन पे ना, तो यहाँ भी आप ट्राई कर सकते हो, एक एंट्री प्लान कर सकते हो।
थर्टी सिक्स हंड्रेड एटी डॉलर पे, थर्टी सिक्स हंड्रेड एटी डॉलर पे आप प्लान कर सकते हो यहाँ पर एक ट्रेड, ठीक है, फिलहाल के लिए ethereum में। तो ये चीजें हो सकता है अभी कुछ टाइम कंसोलिडेट, कंसोलिडेशन इसके अंदर देखने को मिलेगा। उसके बाद यानी मान के रखो 15 दिन के बाद ethereum के अंदर जो स्पाइक आएगा, इसके अंदर भी मान के रखो मोटा मोटी नब्बे परसेंट हंड्रेड परसेंट का स्पाइक आ सकता है। ओवरऑल मुझे लग रहा है कि डेढ़ दो महीने में, डेढ़ दो महीने में जो है ethereum आपको छह हजार डॉलर के करीब देखने को मिल सकता है, छह हजार डॉलर जा सकता है, ऐसी पॉसिबिलिटी है ethereum के अंदर। तो फिलहाल दोस्तों ये अपडेट है, वीडियो पसंद आया लाइक करके जाएंगे। चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।